सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट में। मैं रितेश कुमार। तो आज के इस वीडियो में हम आपको दो महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप का जो ये अपडेट है वो 14.3 का एक नया वर्जन आ चुका है। आप सभी आंगनबाड़ी बहनें प्ले स्टोर में आके सर्च बार में आपको क्या करना है, सर्च करना है पोषण ट्रैकर, और पोषण ट्रैकर लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। और इसमें आपको दो महत्वपूर्ण अपडेट को समझनी है। जैसे कि दो महत्वपूर्ण अपडेट क्या आई है। अगर आप लोग इस वीडियो को ध्यान से नहीं देखेंगे तो आपको पोषण ट्रैकर ऐप को चलाने में परेशानी हो सकती है। इसलिए मैं अभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इस वीडियो को आप लोग एंड तक ध्यान से ज़रूर देख लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे जो दो नए अपडेट आए हैं, पहला अपडेट क्या है, message change for beneficiary add या अपडेट सक्सेस पॉपअप। यानी कि जब आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में किसी भी लाभार्थी को ऐड करते हैं, यानी कि न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं, तो वहाँ पे जो पॉपअप खुल के आता है, यानी सक्सेस का जो मैसेज आता है, रिकॉर्ड सक्सेसफुली अपडेटेड, तो इस प्रकार के जो मैसेज है यहाँ पे चेंज हो चुके हैं। मैं आपको इसके बारे में भी आगे बताऊंगा। और जो दूसरा अपडेट है मैं आपको यहाँ पे क्लिक करके दिखा देता हूँ, force mandate update A W C open या क्लोज फीचर। जैसा कि आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप को रोज़ यूज़ करते हैं, तो जैसे ही आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन करते हैं तो आप लोग डायरेक्टली होम पेज पे चले जाते थे, लेकिन इस अपडेट के बाद ये जो फीचर है इसमें आपको चेंजिंग देखने को मिल सकता है। तो चलिए बारी बारी से दोनों अपडेटों के बारे में क्लियर समझ लेते हैं कि किस प्रकार के ये अपडेट आए हैं, किस प्रकार से पोषण ट्रैकर ऐप पे काम करना है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप लोग को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपको मैं इसका वर्जन दिखा देता हूँ। 14.3 का ये न्यू वर्जन आ चुका है और यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, यहाँ से डायरेक्टली आप इसको अपडेट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पोषण ट्रैकर ऐप अपडेट हो चुका है। आप यहाँ से भी इसको ओपन कर सकते हैं या फिर यहाँ से बैक आएंगे और बैक आने के बाद आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप जहाँ पे इंस्टॉल है उसको डायरेक्टली ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपसे यहाँ पे मोबाइल नंबर और एम पिन पूछेगा, जो कि आप लोग अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर जो दिए हैं उसको आपको यहाँ पे डाल देना है और जो आप लोग एम पिन सेट किए होंगे वो चार अंकों का एम पिन आपको यहाँ पे डाल लेना है। चलिए हम इसको यहाँ पे डाल देते हैं, उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने अपना मोबाइल नंबर और एम पिन दर्ज कर लिया है। दर्ज करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन वाले पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं फैक्चिंग डिटेल्स।
तो जैसे ही आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन करेंगे तो आपके सामने एक नया फीचर इस प्रकार से खुल के आ जाएगा। जैसे कि हमने आपको जो सेकंड ऑप्शन बताया कि A W C open close feature, तो ये वही फीचर है। तो जैसे कि हर सुबह जब आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप को पहली बार ओपन करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। आपको पहले आंगनबाड़ी केंद्र का स्थिति दिखाना है कि आपने आज आंगनबाड़ी केंद्र खोला है या नहीं। तो आपको क्या करना है, हाँ वाले पे क्लिक करना है और सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक करेंगे तभी आप लोग आगे का काम कर पाएंगे। और जैसे कि पहले क्या था, यहाँ पे जो नहीं वाला ऑप्शन था, नहीं वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक करते थे तो यहाँ पे सबमिट नहीं होता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है। जैसे कि मान लीजिए संडे को आंगनबाड़ी केंद्र नहीं खुलता है तो उस दिन आपको आगे काम करना है तो आपको नहीं वाले पे क्लिक करके और सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देना है। फिर आप यहाँ पे आगे का जो प्रोसेस है होम पेज पे चले जाएंगे। उसके बाद जो भी आप लोगों को वर्क करना है, चाहे गृह भ्रमण हो या बच्चों का नाम ऐड करना है, किसी भी प्रकार का काम यहाँ पे आप लोग कर पाएंगे। इस प्रकार से आप लोग अब आंगनबाड़ी केंद्र को ओपन करके सबमिट करें और जारी रखे पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप फिर से यहाँ पे होम पेज पे आ जाएंगे। आने के बाद अब आप लोग जो भी कार्य करना चाहते हैं इस प्रकार से कोई भी कार्य यहाँ पे कर सकते हैं। और अब चलिए हम आपको पहली अपडेट बताते हैं। जैसे कि जो दूसरी अपडेट है वो पहले ही आपको देखने को मिल जाएगी। और जो पहली अपडेट क्या आई थी कि किसी भी लाभार्थी को अगर आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में ऐड करते हैं तो उसका जो पॉपअप है वो चेंज होके आएगा। तो किस प्रकार से चेंज होके आएगा, चलिए हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे किसी एक कैटेगरी को ओपन करते हैं। जैसे कि गर्भवती महिला की कैटेगरी को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जिस भी लाभार्थी का नाम ऐड करना है, यानी कि उनका सारा डिटेल्स यहाँ पे भर लेते हैं। यहाँ पे उसका नाम, पति का नाम, आधार संख्या, जो भी डिटेल्स है, चलिए हम आपको भर के और आपको आगे बताते हैं। तो यहाँ पे हमने उसका पूरा डिटेल्स डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पे जो सबमिट का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, पहले जब हम लोग सबमिट करते थे तो यहाँ पे रिकॉर्ड सक्सेसफुली अपडेट दिखाता था। चलिए अब हम यहाँ पे क्लिक करके देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या चेंज हुआ है। जैसे ही हम यहाँ पे सबमिट करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे सबमिट करने के बाद record creation in progress, please check after some time, यानी कि ये जो लाभार्थी का नाम है वो इसमें जुड़ चुका है, लेकिन थोड़े समय के बाद यहाँ पे उस लाभार्थी का नाम दिखाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जिसका भी हमने नाम ऐड किया है उसका नाम यहाँ पे अभी नहीं दिखा रहा है। कुछ टाइम बाद यहाँ पे उस लाभार्थी का नाम शो होने लगेगा, यानी एक दिन के बाद कह सकते हैं कि इसमें जो लाभार्थी का नाम है वो ऐड हो जाएगा। तो देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पे दो नए अपडेट आए थे। दोनों महत्वपूर्ण अपडेटों के बारे में हमने आपको इस वीडियो में जानकारी दे दी है। और जैसे कि रहा सवाल आधार वेरिफिकेशन को लेकर, तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आधार वेरिफिकेशन करना है। उम्मीद है आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड आपको कोई भी परेशानी हो रही हो तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा, हम उसका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करेंगे। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।